आज कल साधी करने से बचती क्यों है लड़कियां जानिये इसके पीछे का खास बज़ा मेरे साथ तो हेलो गाइज मेरा नाम है आलोग मैं हूँ आपका दोस्ट और होस्ट और आप देख रहे हैं नौलेज बूस्ट चलिए शुरू करते हैं हम लोग नए साल दोहया तेश में भले ही आ गए हूँ लेकिन लड़कियां अभी भी साधी करने से कतराती हैं दरसल चलते लाइफ अस्टाइल की वज़ा से लोगों के सोच में तेजी से बदला आब आ रहा है जिसके चलते ज़्यादा तर लड़कियां साधी करने से कतराती हैं लड़कियां अपने करियर को बनाने में ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं आम तोर पर महानगरों में रहने वाली लड़कियां जो अच्छी सिछा हासिल करने के बाद अपना अच्छा खासा करिया बनाना चाहती है वे सभी लड़कियां साधी जैसे रिस्तों से दूर रहना चाहती है लड़कियों को लगता है कि अच्छी life जीने के लिए किसी बंधन में बढ़ने की जरूरत नहीं है ऐसी कई वज़ा है जिसकी वज़ा से लड़कियां साधी नहीं करना चाहती चलिए जानते हैं कि वो वज़ा आखिर कौन कौन सी है नमबर वन किसी बंधन में बनना पसंद नहीं देखिए आज के दोड़ में लड़की हो या लड़का हर कोई आजाद खयालो का होता है अच्छी सिच्छा हासिल करने के बाद लड़कियां अच्छी नौकरी करनी चाहती है अच्छी नौकरी के साथ साथ वे काफी सफलता भी हासिल कर लेते हैं तब उन्हें मसूस होने लगता है कि वे अपनी आजाज जिन्दगी जी रहे हैं साधी के बाद एक बंधन में बंद जाएगी इसलिए वो कई बार साधी न करने का फैसला ले लेती है नमबर टू लड़किया जीमेदारी से रहना चाती है दूर देखिए एक लड़की के लिए साधी का मतलब होता है कई जीमेदारियों को संभालना मिडिल क्लास की अच्छी सिछा प्राप्त करने के बाद नौकरी करने वाली लड़किया जीमेदारी के नाम से डर जाती है लेक अगर किसी वजह से लड़की या लड़के के घरवाले साधी के लिए राजी नहीं होते, तो उनके परिवार वाले उनकी साधियां जबरदस्ती करवा देते हैं जिसकी वज़र से लड़कियां साधी करने से इनकार कर देती हैं ऐसी लड़कियां बहुत ज़्यादा भावोक और प्रेम में समर्पित होती हैं वो लड़कियां कभी शादी नहीं करती और अपने प्रेमी की याद में पूरा जीवन गुजार देती है देखिए एक लड़की जब अच्छी सिछा प्राप्त कर लेती है तब वो इस बात को अच्छे समझ जाती है कि उनके माता पिता कैसे और किन हालातों में उन्हें पाला पोसा और पढ़ाया लिखाया है तब जाकर उन्हें एक अच्छी सी नोकरी मिली है ऐसे में लड़कियां जिन्दगी भर अपने माता पिता की सेवा करना चाहती है